जय हिंद। आइए एक नए CURRENT AFFAIRS टॉपिक के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। जैसा आपने टाइटल में देख लिया कि आज हम लोग डाटा प्रोटेक्शन बिल के बारे में जानेंगे या फिर डाटा प्राइवेसी, जो कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के अनुसार अब यह एक फंडामेंटल राइट है, मौलिक अधिकार है अंडर आर्टिकल 21। तो यह डाटा प्राइवेसी बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है हम लोगों के लिए। एक कह सकते हैं ना कि एक टॉपिक हो सकता है जो कि यह क्वेश्चंस के रूप में जो है UPSC के प्रीलिम्स और मेंस में भी पूछे जा सकते हैं। इसके साथ साथ जैसे कि पूरे के पूरे मोदी के द्वारा जैसे या फिर प्रेजेंट गवर्नमेंट के द्वारा जो है डिजिटल इंडिया का एक मूवमेंट और इतनी चीप कह सकते हैं दुनिया के सबसे अगर सस्ता अगर नेट कहीं उपलब्ध है तो वह भारत में उपलब्ध है। लगभग लगभग 40 करोड़ से भी अधिक नेट यूजर्स जो है वो भारत में पाए जाते हैं या फिर यूज करते हैं। ऐसे लोग जो है कि 40 करोड़ से भी उसकी संख्या अधिक है। और मोर देन 25 करोड़ ऐसे पीपल हैं जो कि सोशल मीडिया हैंडल्स को यूज करते हैं, यानी सोशल मीडिया यूजर हैं, ठीक है, जैसे फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर वगैरह। तो आप कई बार देखोगे जैसे व्हाट्सएप वगैरह आप जब, अ, डाउनलोड करते हैं तो जब इंस्टॉल करते हैं तो उसमें आपको एक एग्री करने के लिए एक बटन पे क्लिक करने के लिए कहा जाता है और साथ-साथ उसमें कुछ टर्म एंड कंडीशन होते हैं। But generally we do not prefer to read term and condition, ठीक है, हम लोग जितने भी उसमें टर्म एंड कंडीशन लिखा है रहते हैं हम लोग उतना प्रीफर नहीं करते हैं, यार कौन उतना पढ़ता है, टिक करके एग्री कर देते हैं। कई बार उसमें आपको जो है आपके मोबाइल के अंदर जो है स्टोरेज डिवाइस की जानकारी मांग रही होती है, कई बार फोटो गैलरी के बारे में इंफॉर्मेशन मांग रहा होता है। तो और बहुत सारी चीज़ें हैं जब आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं सोशल मीडिया पे आप जो भी फोटो या अपने कह सकते हैं डे टू डे इवेंट्स या रिलेटेड कोई भी चीज़ आप देखोगे, सिंपल से आप क्रोम या गूगल आप चलाते हैं तो गूगल के नीचे देखोगे कि आपका लोकेशन जो है इंडिकेट कर रहेगा कि वर्तमान में आप किस लोकेशन पे हैं। यानी कि अगर कोई भी आप स्मार्टफोन, एंड्रॉयड फ़ोन या फिर आईफोन, कुछ भी अगर आप फ़ोन या सोशल मीडिया डिवाइस में अगर कहीं भी आप सर्कुलेट करते हैं तो आपके वह लोकेशन को ट्रेस करता है। तो ये सब सारी हमारी प्राइवेसी है, हमारी निजता है, जो कि एक आईटी कंपनी या आईटी एजेंट कंपनी जो है हमेशा हम पर निगरानी रखने का या फिर हमारे बारे में वह जानती है। अब है कि इस इंफॉर्मेशन को वो मिसयूज ना करे, इसका अब्यूज ना करे, इसके लिए डाटा प्राइवेसी या डाटा प्रोटेक्शन बिल होना बहुत जरूरी है। लेकिन एज कंपेयर टू वेस्टर्न और अदर कंट्रीज, ठीक है, यूरोपियन कंट्रीज में डाटा Privacy Bill जो है बहुत ही स्ट्रिंजेंट और बहुत ही स्ट्रांग है। बट भारत में अभी कह सकते हैं कि उतनी कह सकते हैं कि एकदम कठोर कानून बनकर नहीं आया है। लेकिन हाँ, कानून का प्रारूप तैयार हो चुका है। समय और परिस्थितियों के अनुसार भारत भी इस ओर देख रहा है, क्योंकि 40 करोड़ से भी अधिक इंटरनेट यूजर है, तो समय आने पर भारत में भी एक बहुत ही स्ट्रिंजेंट प्रोविजन वाले कानून जो है हमारे पास भी होगा। आइए कुछ हम इसके प्रावधान जानते हैं और डाटा प्रोटेक्शन बिल के बारे में कुछ कह सकते हैं बेसिक पॉइंट्स, और हम इसे समरी में डिस्कस करेंगे।
देखो India lack of data privacy law, स्वाभाविक सी बात है, इसका हमने चर्चा कर दिया कि वैसा भी इंस्टेंट और स्पेसिफिक डाटा के बारे में प्राइवेसी, मतलब स्पेसिफिक डाटा प्राइवेसी से संबंधित कानून अभी भारत में नहीं है। ऐसे बहुत सारे ऐसे एक्ट हैं जिसमें कि जैसे article 43 A of the IT act, ठीक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट ऑफ 2000, इसके अंतर्गत हमारी डाटा की प्राइवेसी की जिम्मेदारी सरकार को है कि वह लोगों की जो है डाटा वगैरह या सेंसिटिव डाटा, जैसे आपके मेडिकल से संबंधित कोई इंफॉर्मेशन हो गया, आपके डीएनए से संबंधित या कोई भी ऐसे सेंसिटिव है, ठीक है, मतलब जो डाटा है वो उसकी प्राइवेसी की गारंटी इस एक्ट में है। लेकिन स्पेसिफिकली सिर्फ डाटा से संबंधित अगर प्राइवेसी हो वो स्पेसिफिक पॉलिसी अभी नहीं है, उसकी ड्राफ्ट तैयार की गई है, उसके बारे में भी आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। आगे है consumer protection act of 2015, consumer protection act of 2015, because we are consumer. अब जैसे कोई नेट हमें प्रोवाइड कर रहा है, हम उसके सर्विस को यूज कर रहे हैं, तो हम लोग कंज्यूमर है, उपभोक्ता है। अब उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2015 के अंतर्गत भी के से हमारा डाटा जो है प्रोटेक्ट किया जा सकता है। आगे है कॉपीराइट एक्ट ऑफ 1957 के तहत भी। तो ये सब कुछ डिफरेंट डिफरेंट प्रावधान है डिफरेंट डिफरेंट बिल के अंतर्गत। जैसे तीनों बिल देखो डिफरेंट है, ये आईटी एक्ट ऑफ 2000 है, ये देखो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट है और कॉपीराइट एक्ट है। लेकिन स्पेसिफिक जो है सिर्फ और सिर्फ डाटा से संबंधित और उसके प्रोटेक्शन और प्राइवेसी से संबंधित वैसे कोई कठोर कानून अभी हमारे देश में नहीं है। हाँ, इसकी ड्राफ्टिंग की जा चुकी है। अब देखिए, अब एक सबसे लैंडमार्क जजमेंट, सबसे कह सकते हैं कि टर्न ओवर कहाँ होती है कि मतलब पूरे के पूरे यह इशू कहाँ जो है अराइज होता है, जो ये आधार का, जब आधार इसे मनी बिल सरकार बना रही थी और उस उसी समय बहुत सारे आधार से रिलेटेड जो है ना हो हंगामा हो रहा था। दे, देखते हो कोई भी सरकार नियम कानून लाती है तो हमारे देश में सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फाइल कर दिया जाता है, उसके कॉन्स्टिट्यूशनल कह सकते हैं प्रावधानों के अनुरूप वो है नहीं इसको लेकर, ठीक है। तो क्योंकि आधार कार्ड में भी फिंगरप्रिंट, इरिस स्कैन और बहुत सारे ऐसे चीज़ लिए जाते हैं। अब है कि उसकी सुरक्षा के लिए, उसकी गोपनीयता के लिए जो है बहुत लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फाइल किया। तो supreme court then in justice K S Puttaswamy, याद रखना सिंपल है, पुट्टुस्वामी याद रखना, के एस हटा दो भी तो चलेगा, लेकिन पुट्टुस्वामी जजमेंट याद रखना, या प्रीलिम्स के क्वेश्चन में भी पूछे जा सकते हैं। Justice K S Puttaswamy versus union of India, ये जो है इन्होंने एक इंपॉर्टेंट और लैंडमार्क जजमेंट दिया है जिसमें बताया है कि right to privacy is a fundamental right under article 21। ठीक है, जो कह सकते हैं ना कि पूरे के पूरे जो हमारी निजता का अधिकार है वह एक मौलिक अधिकार है। अब क्योंकि यह मौलिक अधिकार है तो जितनी भी हमारी डाटा वगैरह है या फिर जो भी कह सकते हैं हमारी निजी संपत्ति, हमारी प्राइवेसी है, उसकी रक्षा करना अब कोर्ट की जिम्मेदारी है। क्योंकि कोई भी अगर फंडामेंटल राइट अगर डिक्लेयर होता है तो under article 32 constitutional remedies the supreme court कह सकते हैं कि as a grantor, as a defender, as a guardian of the constitution ठीक है, उसे जो है उन मौलिक अधिकारों की रक्षा करना ही होगा। तो इससे जो है राइट टू प्राइवेसी अब ये डिक्लेयर हो गया। अब इसको लेकर क्या है, फंडामेंटल राइट है राइट टू प्राइवेसी। अब है कि डाटा प्रोटेक्शन बिल आना चाहिए, ठीक है। अब तो इसके बाद सरकार क्या करती है, पर्सनल डाटा प्रोटेक्शन बिल 2019 लाती है, ठीक है, जिसकी ड्राफ्टिंग जो है एक retired justice B N Srikrishna के द्वारा किया जाता है कि मतलब क्या-क्या बिल के अंतर्गत प्रावधान होंगे, क्या-क्या प्रोविजन होंगे। तो उसका शॉर्ट एंड स्वीट समरी हम यहाँ देखेंगे। सबसे पहला है कलेक्शन एंड स्टोरेज रेगुलेट। देखो कौन से डाटा, जैसे अब फेसबुक है, व्हाट्सअप है। देखो एक बार व्हाट्सअप में भी बहुत कंट्रोवर्सी अराइज हुआ था कि व्हाट्सअप ने कहा था कि आप हमारे टर्म एंड कंडीशन को इतने दिनों तक एग्री करें, अदरवाइज आप पास्ट व्हाट्सअप को यूज नहीं कर पाएंगे। तो इसको लेकर भी हो हंगामा हुआ। फिर जो हमारे IT minister हैं या फिर भारत सरकार जो है उस वक्त बोला कि नहीं ऐसा नहीं होगा, ये इनजस्टिस है, ठीक है। तो इसको लेकर जो है भी हो हंगामा व्हाट्सअप के बारे में, और बहुत सारे जैसे सिंपल से कोई भी सोशल मीडिया हो, ट्विटर, इंस्टाग्राम, व्हाट्सअप, तो उन तमाम जो है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म या जहां भी हमारे डाटा की माइनिंग होती है, ठीक है, चाहे ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, चाहे अमेजॉन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, एंड there were many कह सकते हैं ना कि ई प्लेटफॉर्म, ठीक है, जिसमें कि हम अपने सेल एंड परचेज को करते हैं। तो बहुत जगह जो है हमारा डाटा का माइनिंग होता है, स्टोरेज होता है। अब है कि उसके कलेक्शन और स्टोरेज का रेगुलेशन किया जाएगा, एक प्रकार से उसमें रेगुलेट के रेगुलेट करने के मैकेनिज्म को डेवलप्ड किया जाएगा इस डाटा प्रोटेक्शन बिल के अंतर्गत, या डाटा प्राइवेसी लॉ को हो, जो भी जिस मायने में भी कहो, यह भी जब पूरे के पूरे ये बनकर संसद में यह जब पारित किया जाएगा वह जो है फाइनल प्रारूप में भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन collection and storage and regulate की बात कही जा रही है कि इसमें डाटा के कलेक्शन कि कौन-कौन से डाटा हम, मतलब एक जनरल तौर पे जो है सोशल मीडिया जो कंपनी है या टेक जायंट्स हैं, वो किन-किन डाटाओं को जो है कलेक्ट कर सकती है और स्टोर कर सकती है। आगे है कि डाटा फिड्यूशियरी। डाटा फिड्यूशियरी कहने का मतलब है कि जब भी कोई भी व्यक्ति, मतलब व्यक्ति इन द सेंस या सरकार हो या टेक कंपनी हो, कभी भी अगर हमसे डाटा हमारी मांगती है तो उसे यह बताना होगा कि किस पर्पस के लिए हमारा डाटा आप लेना चाहते हैं, उद्देश्य क्या है। क्या आप किसी दुश्मन देश को, जैसे हमारे भारत लोगों की डाटा को अगर माइन करके कलेक्ट करके और वह चाइना को दे दे, पाकिस्तान को दे दे, तो वो हमारे लिए अहितकारी होगा, हमारे लिए डिसएडवांटेज होगा। तो क्या फिर देखो कई बार जो है पॉलिटिकली जब इलेक्शन होते हैं, जैसे अभी अमेरिका का चुनाव हुआ, तो चाहे बाइडेन साहब का चुनाव हो या फिर इसके प्रीवियस ईयर में जब ट्रंप साहब चुनकर आए थे, अभी तो जो बाइडेन है, दोनों के चुनाव में ऐसा कहा जाता है कि चाइना और रसिया ने इंटरफेयर किया है, ठीक है। तो अब है कि किस प्रकार से डाटा का मैनिपुलेशन किया जाता है, तो इन सब हम तमाम चीज़ों का कैसे, जब भी कह सकते हैं कि अगर डाटा जिस भी व्यक्ति का, जिस इंडिविजुअल का मांगा जाएगा, तो उन्हें यह पर्पस बताना होगा, चाहे सरकार हो या कोई टेक जायंट, कि आप हमारे डाटा किस उद्देश्य के लिए ले रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। आगे है डाटा लोकलाइजेशन। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है डाटा लोकलाइजेशन का। देखो कई बार होता है कि मान लो कोई ऑनलाइन वाले साइबर में सोशल मीडिया चला रहा है, किसी गर्ल्स को या फिर किसी भी व्यक्ति को, वो कह सकते हैं ना कि सोशल मीडिया के थ्रू ऑनलाइन हरास करता है, ऑनलाइन हरासमेंट की केसेस आते हैं, या फिर कोई भी मतलब कोई ऐसा पिक्चर या कोई ऐसे अब्यूजिव टर्म, किसी को गाली गलौज देना, इन that case कोई व्यक्ति उसके अगेंस्ट केस करता है, तो उस वक्त क्या होता है कि पुलिस जाती है और कहती है कि भाई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, चाहे ट्विटर, फेसबुक, व्हाट्सअप, कि भाई आप इस व्यक्ति का पूरा का पूरा डिटेल मुझे दें। फेसबुक और व्हाट्सअप उस वक्त क्या कहता है या फिर कोई भी सोशल मीडिया कि भाई हम तो इंटरमीडिएटरी हैं, हमको तो कुछ पता है नहीं क्योंकि हम इसमें इंटरफेयर नहीं करते। एक प्रकार से क्योंकि डाटा का लोकलाइजेशन भारत में नहीं है, डाटा जो है या अब्रोड जिस देश के में है या जिस देश की इस, जिस देश की कंपनी है या जहां भी इस कंपनी का हेडक्वार्टर वहां स्टोर किया जाता है। इस परिस्थिति में जो है कभी भी जो है भारत के पुलिस या फिर जो भी कह सकते हैं इन्वेस्टिगेशन एजेंसी रहती है उसके पाले में ये नहीं पड़ती है। लेकिन जब से IT rules आया ना, उसके बाद से न्यू जो IT rules आया था उसके बाद से, और अभी अब डाटा प्राइवेसी बिल आने वाली है, उसके बाद से कह सकते हैं कि डाटा लोकलाइजेशन कहने का मतलब भारतीय लोगों का डाटा भारत में ही स्टोर होगा। ठीक है, इससे होगा क्या कि कोई भी जितनी बड़ी बड़ी सोशल मीडिया कंपनी है, कोई भी बिना सरकार और जनता की अनुमति के उस डाटा का मिसयूज नहीं कर सकता। अगर बाहर रहेगा तो मिसयूज कर सकता है, और अगर सरकार उसके ऊपर कुछ पेनल्टी भी देती है, कुछ लगाने कह सकते पनिशमेंट देने का भी प्रयास करती है, उस परिस्थिति में वो बाहर बाहर ही पूरे के पूरे सर्कुलेट और मैनिपुलेट हो जाएगा, उसकी माइनिंग होगी, उसकी स्टोरेज होगी, तो भारत सरकार उसे कंप्लाई नहीं कर पाएगी। अगर उसे लॉ ऑफ द लैंड को कंप्लाई करवाना है तो उसे डाटा लोकलाइजेशन के तहत भारत लोग, भारतीय लोगों के डाटा को भारत में ही स्टोर कराना होगा। आगे है कंसेंट ऑफ द यूजर. सबसे महत्वपूर्ण चीज है कि हम अपने डाटा किसी को दें या ना दें, ये हमारी निजी इच्छा है। ठीक है, जैसे हम इंडिविजुअली कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म चला रहे हैं, ये हम पे डिपेंड करता है कि हमारा डाटा कौन यूज करे कौन यूज ना करे। अगर हमारी कंसेंट नहीं है तो हम जो है कोई भी सोशल मीडिया जायंट हो या गवर्नमेंट हो, हम उसे अपनी डाटा शेयर नहीं करना चाहते तो नहीं करेंगे। और ये हमारी क्योंकि निजता एक मौलिक अधिकार है, तो ये एक जनता का पूरा का पूरा कह सकते हैं ना कि वैसे मौलिक अधिकार होते हैं। मौलिक अधिकार कहने का मतलब है कि they are fundamental in nature, basic in nature, उसे आप उसे छीन नहीं सकते, जबरदस्ती नहीं कर सकते। और मौलिक अधिकार दिया ही जाता है स्टेट के अगेंस्ट। ऐसे तो जो नॉर्मल लॉ और नियम कानून है वो है ही, लेकिन because right to privacy is a fundamental right, ये जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट का। तो ये सब सारी चीजें हैं। कंसेंट ऑफ द यूजर, जिसका डाटा है उसका कंसेंट की नेसेसिटी होगी। आगे है डाटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी, और जब ये बिल आ जाएगा तो इसमें डाटा प्रोटेक्शन अथॉरिटी की भी बात कही गई है कि एक अथॉरिटी बैठाई जाएगी जो कि लोगों के आम जो ग्रीवेंसेस होंगे या फिर पूरे के पूरे रेगुलेटिंग की जो मैकेनिज्म होगी या फिर जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन है उसे सही रूप में इंप्लीमेंट किया जा रहा है या नहीं, भाई कोई तो अथॉरिटी होगी जो उस पर निगरानी करेगी। तो यही चीज़ है। आगे लेकिन इसमें कुछ कंसर्न भी बताए गए हैं, कुछ चिंताएं भी जाहिर की गई है।
कि ठीक है ये बिल तो है, लेकिन देखो देखो एक चीज़ है कि कोई भी बिल है आप कितना ही अच्छा कह सकते हैं नियम कानून को क्यों ना बना दे, there were some advantage and disadvantage, कह सकते हैं ना कि advantage and disadvantage were the two faces of the same coin. Is that clear? तो ये कह सकते हैं सिक्के के दो पहलू हैं, ये हर हर एक चीज़ों के साथ चलता है। अब देखो कंसर्न ये है कि एग्जेम्पशन टू द गवर्नमेंट, ये जो डाटा प्राइवेसी बिल है या फिर नियम कानून है या डाटा लोकलाइजेशन है, यह सरकार को इसको इससे एग्जेम्प्ट रखा गया, मतलब यह सिर्फ IT कंपनियों के लिए है या वह सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म या फिर एक प्रकार से कह सकते हैं जो कंपनी है उसके लिए है, ना कि सरकार के लिए। सेंट्रल गवर्नमेंट जब भी चाहेगी तो इसका प्रयोग नियम कानून को बनाने में या नीतियों को फॉर्मुलेट करने में इसका यूज कर सकती है। तो अब है कि under section 35 of the bill, ठीक है, under section 35 of the bill इसको सरकार को यह छूट मिलता है, एग्जेम्प्ट किया गया है। एंड आगे है नो रीजनेबल एक्सेम्पशन। सबसे बड़ी बात है कि कोई रीजन नहीं दिया गया है एग्जेम्पशन का कि आखिर सरकार को इसमें छूट क्यों मिले, ठीक है, तो ये कुछ इसमें खामियां हैं। आगे है कि इजी ब्रीच, और इससे यह प्रावधान हो सकता है कि इसका ब्रीच भी इजीली किया जा सकता है कि जो गवर्नमेंट में बैठे हैं हो सके हमारे डाटा को का मिसयूज करें, हो सके अपने पॉलिटिकली कह सकते हैं कि बेनिफिट के लिए उसका कुछ अलग ही कह सकते हैं तरीके से अपना एनालिटिक्स करें, ठीक है। आगे है एग्जीक्यूटिव हेजिमोनी। सबसे बड़ी बात है कि जो एग्जीक्यूटिव की हेजिमोनी होगी उस पर निगरानी रखने के लिए या फिर उसके ऊपर कोई अथॉरिटी नहीं है जो कि एग्जीक्यूटिव के द्वारा आम लोगों के लिए गए डाटा को किस प्रकार से यूज किया जा रहा है इसकी मॉनिटरिंग करें। आगे आर्बिट्रेरी एंड इंट्रूसिव, कर कई बार जो है, कई बार जब सरकार को हाथ में कुछ पावर दे दिए जाते हैं तो वो आर्बिट्रेरी इन नेचर हो जाता है, मनमाने तरीके से सरकार जैसे भी चाहे उसका उपयोग कर सकती है। लेकिन खैर सरकार है वैसा तो करेगी नहीं। सबसे बड़ी बात है कि हम लोगों को कितना अवेयर रखते हैं, कितना उसे जागरूक बनाते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जिस देश का नागरिक जितना अवेयर होगा, जिस देश का सिटीजन जितना जागरूक होगा, उस देश के सरकार को उतना ही अकाउंटेबल और रिस्पॉन्सिबल बना पाएगा। आगे है सर्विलांस स्टेट। सबसे बड़ी बात इसमें भय होती है कि आप स्टेट को अगर एग्जेम्प्ट करेंगे तो इसमें सर्विलांस स्टेट की बात आ जाती है and no oversight mechanism. Surveillance state कहा जाता है और पुलिसिंग स्टेट कहने का मतलब है कि सरकार आप पर निगरानी रख सकती है, आप कहाँ जाते हैं, किससे मिलते हैं, किससे बात करते हैं, क्या चैट करते हैं, क्या डील हुआ। तो सरकार हमारी निजता को क्यों देखे, सरकार हमारी प्राइवेसी के बारे में क्यों जाने, ठीक है, क्योंकि प्राइवेसी तो मौलिक अधिकार है। हाँ, ये एक चीज़ है कि जो क्रिमिनल वगैरह है या फिर जैसे हमारा और आपका फ़ोन सरकार कह सकते हैं टैप नहीं करवा सकती, लेकिन जो क्रिमिनल वगैरह होता है ना, तो कोर्ट से ऑर्डर या फिर लोग जो हाई अथॉरिटी रहते हैं उससे ऑर्डर लेके उसके कॉल रिकॉर्ड को भी सुना जा सकता है। तो ये प्रावधान है। लेकिन मतलब अब जैसे कोई क्रिमिनल या, या कोई बहुत बड़े हीनियस क्राइम किया, इन that case उसके हम डाटा वगैरह को हम यूज कर सकते हैं ताकि हम उसे पकड़ सकें। बट कॉमन लोगों के लिए सरकार जो है इतना तो है नहीं कि वो पूरे के पूरे पुलिसिंग करेगी, लेकिन होता है अपोजिशन वाले देखो एलिगेशन लगाते हैं, क्योंकि जो अपोजिशन पॉलिटिकल जैसे बड़े-बड़े लीडर हैं अपोजिशन के, हो सके उन पर जो है सरकार निगरानी रखे, क्योंकि सरकार तो इस पे इस प्रावधानों के अनुसार वो एग्जेम्प्टेड है कि मतलब उसे छूट मिला हुआ है, तो ये सर्विलांस स्टेट के रूप में ना डेवलप्ड हो जाए, इसलिए जो है इसमें भी कुछ ऐसे सेफ गार्ड्स के मेजर और इंक्लूड किए जाने चाहिए। आगे नो ओवरसाइट मैकेनिज्म, और कोई सबसे ऊपर ओवरसाइट के मैकेनिज्म नहीं है जो कि सरकार के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स पर निगरानी और मॉनिटरिंग कर सके। तो ये पूरे के पूरे है डाटा प्रोटेक्शन बिल के बारे में short and sweet summary, current affairs से रिलेटेड है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। So that's all. And if you are the first time on my channel, then like it, share it, as well as subscribe it. Also press the bell icon. And if there were any queries, comments, suggestion, advice, you may comment in the comment box. Thank you once again. Have a great day. Jai Hind.